हेलो माय लवली बेकर्स तो कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सी केक की डिज़ाइन लेके आई हूँ, जो कि आप किसी के लिए भी wedding cake, anniversary cake, engagement cake, किसी भी आपके लव बन के लिए बना सकते हैं। केक बहुत ही प्यारा बना था, आप खुद वीडियो में देखिएगा कि कितना सुंदर केक बना था। और जो आज हम इस पर रोज़ेस बनाने वाले हैं तो एक बार को तो देखकर लगेगा ही नहीं कि वो हमने क्रीम से बना, एकदम रियल रोज़ लग रहे थे। उसकी भी टिप्स मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूँगी। तो फिर चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि हमने अपने केक को बेक कर लिया था सिक्स इंच के बेकिंग टिन में, आप वन पाउंड के केक को वन फाइव इंच और सिक्स इंच में बेक कर सकते हैं। और बस उसे हमने केक बोर्ड पे रख दिया है अच्छे से स्टिक करके और हमने व्हिपिंग क्रीम उस पर फैला दी है और अच्छे से शुगर वाटर से भी सोक कर लिया था। चॉकलेट केक को हमेशा शुगर वाटर से सोक करना कंपलसरी होता है दोस्तों, क्योंकि जो कोको होता है वो बहुत ज़्यादा वाटर सोक कर लेता है और आपका केक एंड में ड्राई हो जाता है। इसलिए आप उसको हमेशा सोक कीजिए, इससे केक का फ्लेवर बहुत बढ़ जाएगा। साथ के साथ ही हम साइड वॉल को भी सील करते चलेंगे, उससे जो हमारा केक होता है परफेक्टली स्ट्रेट बनेगा और कहीं से भी हमें परेशानी नहीं आएगी। आज हम बनाने वाले हैं चॉकलेट क्रीम फ्लेवर, तो उसके लिए मैंने वन इस टू वन के रेशो से गनाश बना लिया था। आप जितना चॉकलेट लें उतना ही अपना क्रीम ले लें, चाहे तो आप फ्रेश क्रीम भी ले सकते हो, चाहे तो व्हिपिंग क्रीम भी ले सकते हैं, या आपके ऊपर है। बस उसको अच्छे से मिक्स कर लें और ठंडा कर लें और आपका गनाश रेडी है। और उसको अच्छे से केक में फिल करें, इससे टेस्ट का, केक का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप चाहें तो उसको रिच बनाने के लिए इसमें चोको चिप्स भी ऐड कर सकते हैं, ये सब आपके बजट के अकॉर्डिंग है। बस हम कोट करने के बाद हम इसे फ्रीज़र में अच्छे से टेन मिनट्स के लिए सेट कर देंगे, क्योंकि आज हम राउंड शेप से, राउंड शेप के केक से एक अलग शेप बनाने वाले हैं, जो कि है हार्ट शेप। आप ज़रूरी नहीं है दोस्तों बहुत महंगे महंगे मोल्ड्स ही लें और उन्हीं से आप हार्ट शेप बनाएं। आप राउंड केक से भी बहुत परफेक्ट हार्ट बना सकते हैं। मैं तो जनरली यही यूज़ करती हूँ और इससे जो हार्ट है वो परफेक्टली शेप बनता है, बल्कि जो हार्ट शेप का जो mold होता है उसमें भी इतना सुंदर हार्ट नहीं बनता है। आप खुद वीडियो में देख सकते हैं। सबसे पहले हम उस पर प्लस का मार्क लगा देंगे और कोई भी आप शार्प नाइफ ले लीजिए और उससे अच्छे से इसको कट कर लीजिए। यदि केक आपका परफेक्टली चिल्ड सेट हो जाएगा तो इसको कट करने में प्रॉब्लम नहीं आएगी, ये अच्छे से कट हो जाएगा। कट करने के बाद हम देख सकते हैं कि नीचे की साइड हमने नीचे का जो हट का वी शेप होता है वो हमारा आ चुका है। जो एक कट वाले जो पोर्शन है इसको अब हम ऊपर प्लेस करेंगे, तो उसके लिए हमें यहाँ पे थोड़ी सी क्रीम लगानी होगी ताकि अच्छे से उस पर सेट हो जाए। बस हमें कुछ नहीं करना, इस लेयर को अच्छे से उठाना है और वहाँ पे रख देना है और अच्छे से इसको नाइफ से या किसी भी स्पैचुला से दबा देंगे तो ये अच्छे से उसमें सेट हो जाएगा।
केक मुझे थोड़ा सा केक इधर साइड में आ गया था तो मैंने उसको अच्छे से पहले सेट करा और स्पैचुला से उठा के बीचों बीच रख लिया। ये काम आप हल्के हाथों से कीजिए दोस्तों, वरना हो सकता है आपका केक भी ख़राब हो सकता है। ज़रूरी नहीं आप हार्ट mold के लिए महँगे महँगे mold या टूल ही ख़रीदें, आप राउंड केक से भी बहुत परफेक्ट हार्ट बनाते हैं। मैं तो जनरली यही यूज़ करती हूँ और इससे बहुत प्यारा हार्ट बन के रेडी होता है। केक साइड पे आ गया था तो बस स्पैचुला से मैंने इसको सेंटर में रख लिया था। बस आप हल्के हल्के हाथों से काम कीजिए, आप इसमें माहिर हो ही जाएँगे। बस प्रैक्टिस इसका मूल मंत्र है, तो बस आप उसे ही फॉलो कीजिए। तो बस आप वीडियो में जैसे देख रहे हैं उन स्टेप्स को फॉलो करते रहेंगे तो आप भी बेकिंग अच्छे से कर पाएँगे। यहाँ पे मुझे थोड़ा सा इसका डिज़ाइनिंग परफेक्टली हार्ट नहीं लग रहा था तो आप बीच में थोड़ा सा कट लगा दीजिए। अब और इसके अब हम क्रम कोट कर देंगे। क्रम कोट करने से क्या होता है, केक के जो केक के छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं वो केक में स्टिक हो जाते हैं और फाइनल लेयरिंग में हमें प्रॉब्लम नहीं आती है। आज का जो केक का डिज़ाइन है बहुत ही सुंदर बना था। इसके जो रोजेस थे वो तो इतने परफेक्ट लग रहे थे जैसे कि हमने कोई रियल रोजेस पे लगाए हो। और केक टेस्ट में भी बहुत अच्छा लगा, कस्टमर का रिव्यू बहुत अच्छे आए थे। तो बस अच्छा लगता है जान के कि आपके केक सबको पसंद आ रहे हैं, डिज़ाइनिंग भी आपको पसंद आ रही है। बस यही तो हम होम बेकर्स का काम है कि हम सबको कुछ अलग प्रोवाइड कराते हैं। तो बस आप heart shape की जो भी फाइनल फिनिशिंग करें वो हमेशा पाइपिंग बैग से ही करें, उससे जो इसकी शेप है वो परफेक्ट आएगी। और स्पैचुला को हल्के हल्के हाथों से पहले स्मज कर लें और फिर हम स्मूथनर की हेल्प से इसके साइड वॉल अच्छे से स्मूथ कर लेंगे। नीचे का केक बोर्ड भी क्लीन कर लेंगे किसी भी गीले कपड़े, वेट कपड़े से, और अच्छे से केक की डिज़ाइनिंग करेंगे। दोस्तों आप वीडियो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं उसके लिए आपसे प्लीज़ रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, उससे मुझे बहुत मोटिवेशन मिलती है। मैं भी बहुत मेहनत करती हूँ ताकि आपके लिए न्यू टाइप के हर टाइप के वीडियो लेके आऊँ और आप उनसे कुछ ना कुछ सीख सकें। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए। तो बस ऐसे ही हम टॉप वॉल को भी अच्छे से स्मूथ कर लेंगे। और आज हम इस पर जो इफ़ेक्ट देने वाले हैं उसके लिए मैंने थोड़ा सा क्रीम को पतला कर लिया था और एक पाइपिंग बैग में फिल करके आगे से कट करके और ऐसे मैंने जिगजैग पैटर्न में कुछ बनाया था। अब आप देख सकते हैं इस टाइप से आप कुछ भी बनाएंगे डिज़ाइन हाफ वॉल पे, हाफ केक पे तो बहुत प्यारा लगेगा डिज़ाइन। ये आप किसी भी पे भी बना सकते हैं, केक राउंड केक पे भी, साइड साइड वॉल पे भी बना सकते हैं, ये बहुत प्यारा लगता है। और जो आपकी फिनिशिंग होती है उसको भी हाइड कर देता है यदि आपकी फिनिशिंग अच्छी नहीं होती है तो। बहुत प्यारी ट्रिक है, बहुत सुंदर भी लगती है।
तो बस ऐसे ही हम इसको कवर कर लेंगे हाफ़ केक को। और इस केक में, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ परफेक्ट रोज़ कैसे बनाएँ। तो उसके लिए सबसे पहले तो आपकी जो क्रीम होनी होनी चाहिए वो परफेक्टली विप होनी चाहिए, स्टिफ पीक वाली होनी चाहिए। तो जिससे ऊपर की जो पंखुड़ी है आप देख सकते हैं ना कितनी ऐसी फटी फटी सी आ रही है, जैसे रियल रोजेस की होती है, बिल्कुल सेम वैसे ही आ रही है। बस सी शेप में आपको घुमाते जाना है और बस आपका रोज़ रेडी हो जाएगा। इसको हम रेड में बनाने वाले थे तो उसके लिए मेरे पास रेड कलर का पाउडर स्प्रे था, उसको मैं इस पर स्प्रे कर लूँगी अच्छे ताकि परफेक्ट रेड रोज़ बन जाए। अब आप देख के खुद ही बताइए, लग रहा है ना एकदम परफेक्ट रियल रोज़। बस ऐसे ही मैंने इस पर दो रोज़ प्लेस कर दिए थे। आपकी डिज़ाइनिंग आप जब भी करें तो ध्यान रखें हौच पोच ना करें, हमेशा केक को पूरा ना भर दें, सुंदर दिखना चाहिए और एलिगेंट लगना चाहिए। कुछ खाली खाली पोर्शन भी रखें ताकि आपका जो केक है वो सुंदर लगे। देखिए अब कितना परफेक्ट रेड रोज़ लग रहा है, जैसे कि आपने कोई रियल रोज़ लगाई हो। इस पर मैंने हल्का सा सिल्वर गोल्डन स्प्रे भी कर दिया था और शुगर बॉल भी स्प्रिंकल कर दिए थे। चलिए फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो में। बाय बाय, Jai mata di दोस्तों सभी।